बहुत बड़ी खबर है आप सभी के लिए DU CSAS portal 2023 open होने की डेट को लेकर। कैंडिडेट DU CSAS portal, जैसा कि आप लोग जानते हैं CSAS का मतलब क्या होता है, कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम, यानी कि आपकी एडमिशन प्रोसेस जो है cuet यूजी के जो कैंडिडेट हैं, जिन्होंने भी cuet यूजी की परीक्षा 2023 में दिया है और वो डीयू में एडमिशन लेना चाहते हैं, उससे रिलेटेड किसी भी कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट है कि आपकी जो काउंसलिंग है वो 15 जून 2023 से स्टार्ट होने वाली है। अब यहां पर आपके पास ज्यादा वक्त नहीं है, इस टाइम पर आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट रेडी रखने चाहिए आपकी काउंसलिंग के लिए। कैंडिडेट cuet यूजी के रिजल्ट के पहले डीयू की काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी, उसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, साथ में प्रेफरेंस भी आप उसके पहले ही चूज करेंगे। डॉक्यूमेंट अपलोड, पेमेंट, रजिस्ट्रेशन सब कुछ आपका रिजल्ट आने के पहले हो जाएगा। इस चीज का आप ध्यान रखें। आपको यह नहीं सोचना है कि आप बाद में करेंगे, रिजल्ट आने के बाद करेंगे। आपको वक्त मिलेगा, 10 से 15 दिन का वक्त आपको मिलेगा आपकी काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन के लिए, आपकी पेमेंट के लिए, आपकी प्रेफरेंस को सेट करने का मौका आपको मिलेगा, 10 से 15 दिन का वक्त आपको मिलेगा। लेकिन आप ये नहीं सोच सकते हैं कि मैं रजिस्ट्रेशन तभी करूंगा जब cuet यूजी का मेरा रिजल्ट आएगा। इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। साथ में आप लोग सारी चीजें बिल्कुल आराम से करेंगे, क्योंकि जो आपको वक्त मिलेगा 10 से 15 दिन का वक्त जो आपको मिलेगा, उसमें आपको सारी चीजें बिल्कुल एकदम अच्छे से, जो भी अपने डॉक्यूमेंट है उसको आपको सही सही अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट कोई भी आपका गलत है तो आप लोग उसका करेक्शन करने के बाद ही उसे अपलोड करें। इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। तो 15 जून आप लोग डेट याद रखिए, इस दिन से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा डीयू के CSAS portal के लिए। कोई भी लेटेस्ट अपडेट होगी तो आपको इस चैनल से दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम ग्रुप को आप लोग जरूर ज्वाइन करें, जहां पर आपको यूट्यूब से पहले सारी लेटेस्ट अपडेट आपको कैंडिडेट मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all, नमस्कार।